यह कोई अफवाह नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में ही हुई एक आधिकारिक मेडिकल रिपोर्ट शोध के अनुसार पाकिस्तान का हर चौथा नागरिक पागल है। ध्यान रहे कि पाकिस्तान के वरिष्ठ और सबसे चर्चित पत्रकार हसन निसार द्वारा पाकिस्तान के संबंध में अक्सर यह टिप्पणी की जाती है कि यह कोई देश नहीं है, बल्कि ऐसे लोगों का एक हुजूम है जिसमें जबरदस्त भगदड़ मची हुई है और उस भगदड़ में ही उस हुजूम के भीतर किसी ने बहुत सारे सांप छोड़ दिए हैं। सवाल यह है कि पाकिस्तान के संदर्भ में हसन निसार की ऐसी धारणा क्यों है? लेकिन कुछ वर्ष पहले पाकिस्तान के सबसे बड़े अखबार डॉन में छपी इस खबर को पढ़िए तो समझ में आएगा कि पाकिस्तान के विषय में पत्रकार हसन निसार की उपरोक्त धारणा शत प्रतिशत सत्य है और पूर्णतया तथ्यों पर आधारित है। हम सब इस तथ्य से परिचित हैं कि किसी मोहल्ले, किसी बाजार में यदि एक पागल घुस जाए तो वहां हड़कंप मच जाता है। उस मोहल्ले या बाजार में भगदड़ मच जाती है, जबकि हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान में स्थिति यह है कि वहां हर चौथा आदमी पागल है। यह सच्चाई किसी और ने नहीं बल्कि कुछ साल पहले कराची की आगा खां यूनिवर्सिटी के मानसिक रोग चिकित्सा विभाग की अध्यक्षा डॉक्टर आयशा मियां ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उजागर की थी, जिसे पाकिस्तान के सबसे बड़े और प्रतिष्ठित अखबार दी डॉन ने प्रमुखता से छापा था। डॉक्टर आयशा मियां ने अपनी रिसर्च रिपोर्ट में बताया था कि पाकिस्तान में पागलों, मानसिक रोगियों की संख्या लगभग पांच करोड़ है। ज्ञात रहे कि उस समय पाकिस्तान की कुल जनसंख्या 20 करोड़ थी, जो आज बढ़कर लगभग 22 करोड़ हो चुकी है। अतः आप यह अनुमान आसानी से लगा सकते हैं कि जिस देश का हर चौथा नागरिक पागल हो, उस देश की हालत क्या होगी। शायद यही कारण है कि पाकिस्तान की मृतप्राय अर्थव्यवस्था में प्राण फूंकने के लिए वहां का पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान देश में गधों की संख्या बढ़ाने का आह्वान करता था और डीजल पेट्रोल बचाने के लिए लोगों को सुझाव देता था कि मोटर कार बाइक को त्याग कर वो गधा गाड़ी का उपयोग करना प्रारंभ कर दें। रक्षा मंत्री शेख राशिद भारत को पांव भर और आधा पांव के एटम बम की धमकियां देता था। आज का प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ सार्वजनिक सभाओं में पाकिस्तान को इंटरनेशनल भिखारी बताता है। यह सारे सबूत गवाही देते हैं कि हर चौथा पाकिस्तानी पागल है।